हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप लोग होप आप सभी ठीक होंगे तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ पोहे की रेसिप्टों मोस्टली लोग ब्रेकफर्स्ट में प्रिफर करते हैं क्योंकि यह बहुत जादा है इसमें हेल्दी काफ्स हैं कार्बोहाइड्रेट्स रेचन आइरन फैट लॉस में हमारी हेल्प करता है तो वीडियो शुरू करने से पहले में एक बात कहना चाहूंगा आप भी इस वीडिय को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को दवाना ना भूले तो आई यह शुरू करते हैं कि है कि हेल्दी पोहा बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कटूरी पोहे को धोकर सुका लिंगे देखिए अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है हम इसमें स्वादा नूसार नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिलाएं अब पैन में चाट चम्मच ऑलिव ओल डालेंगे फिर इसमें सरसो के दाने कटी हुई हरी मिर्च और कडी पत्ता डालेंगे इसे मीडियम फ्लेम में एक मिनट तक पकाएं अब इसमें एक बारिक कटा हुआ प्याज और आदी छोटी कटोरी मुम्फली के दाने डालें अब इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएं अब इसमें पनीर डाल कर इसे अच्छे से भून लें इसमें कटा हुआ गाजर कटी हुई शिम्ला मिर्ज डाल कर दो मिनट तक अच्छे से पकाएं देखिए अब यह अच्छे से पक चुका है अब हम इसमें पोह डालेंगे अब पोहे को सबजियों के साथ अच्छे से मिलाएं और इसमें हल्दी एड़ करें आप चाहें तो इसमें हल्दी सबजियों के साथ भी एड़ कर सकते हैं इसे दो या तीन मिनट तक अच्छे से हिलाते रहें ताकि पोहा चिक्के न अब इसे एक बरतन में खाली करके इसमें नीबू निचोड़ें और कटा हुआ बारिक धनिया डालें हमारा हेल्दी ब्रेकफास्ट खाने के लिए तैयार हैं इंग्रीडियेंट्स की क्वेंटिटी जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं hope you all like my video please like share and subscribe